फूड्स, जिसमें हमने देखा आज जोरदार तेजी देखने को मिल रही है। शेयर आपके सामने 20 परसेंट के Upper Circuit पर लगा हुआ है। क्या वजह है इस तेजी की, बताने के लिए मेरे साथ जुड़ गई हैं मेरी सहयोगी विनी मोतीवाला। विनी, बताइए 20 परसेंट का Upper Circuit, क्या कारण है?
तो कारण तो मेनली देखें तो जो मेनली एडवर्ड इंटरनेशनल है, जो PE firm majority stake hold करता है DFM Foods में अपनी सब्सिडरी के वाया जो है एआई ग्लोबल इन्वेस्टमेंट्स ना, वो उन्होंने अनाउंस किया है कि वॉलंटरी डीलिस्टिंग होने वाली है DFM Foods की। अगर अभी देखा जाए तो जो स्टेक प्रमोटर्स होल्ड करते हैं वो है 73.7 परसेंट स्टेक कंपनी में होल्ड करते हैं। This is as on June 2022। और ये वॉलंटरी डीलिस्टिंग के लिए कंपनी ने एक्सप्रेस की है कि वो अक्वायर करेंगे उसके मेजॉरिटी जो पब्लिक शेयर होल्डर्स की शेयर्स है वो अक्वायर कर लेंगे। और इसके लिए जो मैनेजर है, लीड मैनेजर, वो है जेएम फाइनेंशियल्स को अपॉइंट किया हुआ है। उसके अलावा टॉप होल्डर्स की बात करें तो इन्वेस्को है, वहाँ पे म्यूचुअल फंड जो इन्वेस्को है वो ओन करते हैं 2.5 परसेंट स्टेक। उसके अलावा retail individual holders around 27,000 retail individual holders hold करते हैं 15 परसेंट स्टेक कंपनी में, और दूसरे इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स होल्ड करते हैं 3.97, और एफ आई आईज ओवरऑल अभी डीएफएम में ओन करते हैं अराउंड 0.37 परसेंट स्टेक। तो ये मेनली जो वॉलेटरी डीलिस्टिंग की बात चल रही थी और जो अनाउंस की हुई है उसकी वजह से हम लोग देख रहे हैं कि आज स्टॉक Upper Circuit में लॉक हो चुका है।
ओके, तो ये है कारण जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि आज डीएफएम फूड जो है वो Upper Circuit पर लगा हुआ है। बहुत बहुत शुक्रिया विनी उस पूरे अपडेट के लिए। स्टॉक आपके सामने 20 परसेंट ऊपर आज कारोबार कर रहा है। चलिए।